मेरा नाम अमन है और बचपन से ही मुझे जंगल में रहने वाले राक्षसों के बारे में जानने में बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी रही है। बचपन में जब मैं अपने होम टाउन जम्मू में रहा करता था तो हमेशा इंटरनेट पर वेंडिगो, वेयरवुल्फ और बिगफुट जैसे राक्षसों के बारे में नॉलेज इकट्ठा करता रहता था और मेरा सपना था कि मैं भी कभी न कभी अपने जीवन में इनमें से किसी न किसी राक्षस को अपनी आंखों से ज़रूर देखूं। और इस सपने को पूरा करने के लिए बचपन में ही मैं जम्मू में अलग-अलग जंगलों में जाया करता था और उन जंगलों को एक्सप्लोर करता था, इसी उम्मीद में कि मुझे भी बिगफुट, वेयरवुल्फ, वेंडिगो जैसे राक्षस नजर आएंगे। लेकिन काफ़ी सालों तक मैंने बहुत सारे जंगलों को एक्सप्लोर कर लिया, लेकिन मुझे कभी भी कोई वैसा जानवर या फिर राक्षस देखने को नहीं मिला। लेकिन मैंने कभी हार नहीं मानी। मैंने अपना जो सपना था उसे टूटने नहीं दिया। मुझे पूरा यकीन था आज नहीं तो कल मैं कभी ना कभी इन राक्षसों में से एक राक्षस को तो ज़रूर ढूंढ निकालूंगा और अपनी आंखों के सामने देखूंगा। और काफ़ी सालों बाद जब मैं बड़ा हो गया और कनाडा काम करने के लिए शिफ्ट हो गया, तब यहाँ पर आकर मेरा वो जो शौक था उन राक्षसों के बारे में जानने का, वो कई गुना ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि कनाडा में आधे से ज़्यादा इलाकों में सिर्फ और सिर्फ मिस्टीरियस जंगल हैं और वहाँ पर लोग हमेशा बिगफुट, वेंडिगो और तरह-तरह के राक्षसों को देखने का दावा करते हैं। जब मैं कनाडा में आया और यहाँ के लोगों से मैंने बातचीत करी तो मुझे बहुत सारे ऐसी जगहों के बारे में पता चला जहाँ लोग दावा करते थे वेंडिगो और बिगफुट के होने का। और जब मुझे उन जगहों के बारे में पता चला तब मुझसे रहा नहीं गया और मैंने एक ऐसे जंगल के पास एक घर लिया जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जंगल था और उस जंगल में बहुत सारे लोग वेंडिगो को देखने का दावा किया करते थे। और जब मैंने उस जंगल के पास घर लिया तब मेरी जो खुशी थी उसका तो कोई ठिकाना ही नहीं था। मैं पूरी पूरी रात जाग कर अपनी खिड़की से उस जंगल की तरफ देखा करता था और इसी उम्मीद में रहता था कि कहीं तो मुझे वेंडिगो नजर आएगा। और कई बार तो मैं अपनी शॉटगन लेकर उस जंगल की ओर निकल पड़ता था, इसी उम्मीद में कि चलो अगर मुझे खिड़की से वेंडिगो नजर नहीं आया तो जंगल में तो जाकर जरूर नजर आएगा। ऐसे ही कई सारे दिन बीते और मैंने उस जंगल को रात के समय एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया। हमेशा रात के बारह बजे मैं अपनी शॉटगन लेकर उस जंगल में जाता था और कोने-कोने और चप्पे-चप्पे में छान मारता था।
इसी उम्मीद में कि मुझे कभी ना कभी उस जंगल में वेंडिगो देखने को मिलेगा। लेकिन बहुत दिनों तक उस जंगल को मैंने एक्सप्लोर किया, लेकिन कोई भी कामयाबी या कोई भी छोटा सुराग वेंडिगो होने का मुझे नहीं मिला। और इस बात से मैं बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गया, क्योंकि कनाडा में मैंने उस जंगल के बारे में बहुत सुना था। मुझे ऐसा लगने लगा था कि कहीं ये लोगों की बोली हुई झूठी बातें तो नहीं, जिन पर मैं यकीन करके वेंडिगो को देखने का सपना देख रहा हूँ। उसके बाद मैं भी अपना जो काम था उस पर ध्यान देने लगा। कहीं ना कहीं मैं उम्मीद छोड़ चुका था कि मुझे वेंडिगो या फिर बिगफुट जैसा कोई राक्षस नजर आएगा, इसलिए मैं भी रात को आता था और काम वगैरह करके अपना सो जाता था। लेकिन एक रात मुझे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि आखिर मेरे साथ क्या होने वाला है। रात के तकरीबन दो बजे हुए थे। मैं अपने घर में एकदम आराम से सो रहा था। तभी अचानक से मुझे एक लड़की की बहुत ज़ोर से चीखने की आवाज़ आई और वो चीख बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक थी। उस चीख को सुनते ही मेरे जो कान थे वो मानो फट से गए। उस चीख को सुनने के बाद मैं समझ गया कि कोई लड़की जो है वो मुसीबत में है। उसके बाद मैंने अपनी शॉटगन निकाली और खिड़की से बाहर की ओर देखा, कहीं कोई क्रिमिनल किसी लड़की को परेशान तो नहीं कर रहा। वहां पर मैंने चारों तरफ नज़र घुमाई तो वहां पर कुछ भी मुझे नज़र नहीं आया। उसके बाद मैंने घर से बाहर निकलना ठीक नहीं समझा, क्योंकि हो सकता था कि बाहर पूरी गैंग हो और वो मुझ पर अटैक कर दे। इसलिए मैं पूरी तरह से एकदम चौकन्ना होकर बाहर जाना चाहता था। मैंने एक दूरबीन निकाली और खिड़की से ही बाहर दूर दूर की ओर देखने लगा कि कहीं पर कोई छुपा तो नहीं है। और तभी वो दूरबीन जो थी वो जंगल पर आकर रुकी और मैंने देखा कि उस जंगल में एक बहुत ही पतला और बड़ा सा जीव अपने हाथों में एक लड़की का कटा हुआ सर लेकर खड़ा है और मुझे ही घूर रहा है। मैं एकदम देखकर हैरान हो गया कि आखिर ये राक्षस मुझे उतनी दूर से कैसे देख ले रहा है। और तभी उस राक्षस ने उस लड़की का कटा हुआ सर मेरी ओर फेंका और वो सर पता नहीं कहाँ पर गया। मेरी जो दूरबीन थी वो मेरे हाथ से छूटकर ज़मीन पर गिर गई और मेरी जो शॉटगन थी वो मुझसे उठाई नहीं जा रही थी। आप ये भी समझ सकते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा डर गया था और मेरे हाथ कांपने लगे थे। मुझे ऐसा लग रहा था कि कहीं वो राक्षस मेरे घर की तरफ तो नहीं आ रहा, और अगर वो राक्षस आ गया तो क्या मैं उससे लड़ पाऊंगा। ये सारी चीज़ें मुझे परेशान कर रही थी और तुरंत मैंने पुलिस को कॉल कर दिया।
मैंने कॉल पर पुलिस वाले को सारी बात बताई और पुलिस वाले ने कहा कि आप घबराइए मत, हम थोड़ी ही देर में वहां पर पहुंच रहे हैं। उसके बाद कॉल कट हो गया। मैं बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था पुलिस का, लेकिन पुलिस के आने से पहले ही मैंने फिर से एक लड़की की चिल्लाने की आवाज़ सुनी और वो पहले से भी दर्दनाक चीख थी। उसके बाद मुझसे कंट्रोल नहीं हुआ। मैं समझ गया कि वहाँ पर उस जंगल में बहुत गलत हो रहा है और मैं समझ गया कि अगर मैंने अभी कुछ नहीं किया तो मेरे लिए ज़िंदगी भर का गिल्ट बन जाएगा कि आखिर मेरे सामने दो लड़कियां मारी गईं और मैं कुछ नहीं कर पाया। इसलिए शॉटगन मैं अपने हाथ में लेकर जंगल की तरफ भागा। मैंने किसी बारे में नहीं सोचा कि आखिर मेरा क्या होगा, बस मैं जंगल के अंदर घुस गया। उसके बाद मैंने वहां पर एक लड़की की रोने की आवाज़ सुनी। उस आवाज़ का पीछा करते करते मैं एक नदी के पास पहुंचा, जहां पर एक लड़की बहुत ही बुरी हालत में, जिसे बहुत ही ज़्यादा चोट लगी थी, वो वहां पर बैठे बैठे रो रही थी और उसने अपना हाथ मुंह पर रखा हुआ था ताकि उसके मुंह से ज़्यादा आवाज़ ना निकले। उस लड़की के पास पहुंचकर मैंने पूछा, क्या हुआ, सब कुछ ठीक तो है? आप यहाँ पर बैठ के रो क्यों रही हैं और आपका ये हाल, यहाँ पर क्या हुआ है? मुझे अभी दो लड़कियों की चिल्लाने की भी आवाज़ आई है, सब कुछ ठीक तो है यहाँ पर? उसके बाद जैसे ही उस लड़की से मैंने ये बात बोली तो वो लड़की एकदम पागलों की तरह रोने लगी और मुझे बोलने लगी, प्लीज़ प्लीज़ हमारी हेल्प करिए। मैं और मेरे कुछ फ्रेंड्स यहाँ पर कैंपिंग के लिए आए थे, लेकिन अचानक से जब हम टेंट में सो रहे थे तो मेरे दोस्त गायब हो गए और और उसके बाद जब हम उन्हें खोजने के लिए निकले तो तो हमने एक बहुत ही भयानक राक्षस को देखा। वो वेंडिगो था, वो वेंडिगो था, उसने मेरे दोस्तों को मार दिया। मैं बहुत मुश्किल से अपनी जान बचाकर आई हूँ, मुझे बचा लीजिए, मुझे मुझे बचा लीजिए, मुझे मरना नहीं है। उस लड़की की हालत बहुत ही ज़्यादा बुरी थी। वो ठीक से बोल भी नहीं पा रही थी, ना ही समझा पा रही थी। उसके बाद मैंने उस लड़की से कहा, देखो शांत हो जाओ, कुछ भी नहीं होगा, मैं आ गया हूं ना, और चलो सबसे पहले तुम यहाँ से चलो, ये जगह सेफ नहीं है। उसके बाद मैं उस लड़की को जंगल के बाहर ले गया और मैंने उस लड़की को अपने घर की ओर इशारा करते हुए कहा, देखो वो मेरा घर है, चुपचाप उस घर में चली जाओ और खुद से अंदर लॉक कर दो, ठीक है, बाकी मैं अंदर देखता हूँ। ये कहकर मैं अपनी शॉटगन लेकर वापस जंगल में जा रहा था। तभी उस लड़की ने मेरा हाथ पकड़ा और हाथ पकड़कर रोने लगी और उसने मुझसे एक ही बात बोली, आप आप, आप अंदर अंदर मत जाइए, वो आपको भी मार देगा, वो आपको भी मार देगा, वो आपको भी मार देगा, आप अंदर मत जाइए, वो आपको मार देगा। मेरी बात को समझिए, वो बहुत खतरनाक है, उसे मार पाना किसी इंसान की बस की बात नहीं है।
उस लड़की को इतना घबराया हुआ देखकर मैंने उसे फिर से शांत किया और मैंने कहा, देखो, जो भी होगा मैं देख लूंगा, तुम बस अपने आप को सुरक्षित रखो। अभी बस थोड़ी ही देर में पुलिस आती ही होगी, समझी? मैंने पुलिस को कॉल कर दिया है, तो तुम घर में जाकर आराम करो और थोड़ा पानी वगैरह पियो। मैं जाकर देखता हूँ जंगल में, क्या पता तुम्हारा कोई फ्रेंड जिंदा हो जिसे मदद की ज़रूरत हो। हो सकता है मैं उसकी मदद कर पाऊँ, उसकी जान को बचा पाऊँ। देखो, मुझे अंदर जाने दो, तुम घर के अंदर जाओ। उसके बाद वो लड़की भागते हुए रोते हुए मेरे घर की तरफ भाग गई और मैं अपनी शॉटगन लेके फिर से जंगल के अंदर घुस गया। जैसे जैसे उस जंगल में मैं अपने कदम बढ़ा रहा था तो मुझे एक अजीब सी बेचैनी महसूस हो रही थी और जैसे जैसे मैं जंगल के अंदर घुसता जा रहा था तो मुझे एक अजीब सी बदबू परेशान करने लगी थी। तभी अचानक से मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे मेरे आसपास कोई है, लेकिन वो मुझे नज़र नहीं आ रहा। उसकी बदबू मेरी नाकों में घुस रही थी और मैं समझ नहीं पा रहा था कि आखिर ये बदबू आ कहाँ से रही है। मुझे कोई छुप कर देख रहा था। तभी अचानक से मेरी पीठ पर कुछ भारी भरकम सी चीज़ आकर लगी और वो चीज़ इतनी भारी थी जिससे मेरी कमर मान लो टूट सी गई और मैं मुंह के बल सीधा ज़मीन पर गिर गया और मेरी शॉटगन भी हाथ से छूट गई। उसके बाद बिना समय को गवाए जैसे तैसे मैं खुद उठकर खड़ा हुआ और मैंने शॉटगन अपने हाथ में ले ली। उसके बाद उस शॉटगन के होते हुए भी मैं अपने आप को सेफ महसूस नहीं कर पा रहा था। तभी मैंने पीछे की ओर देखा कि आखिर मेरी पीठ पर कौन सी चीज़ आकर लगी थी। तो उसके बाद उस चीज़ को देखने के बाद मेरी आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा। मैंने देखा कि मेरी पीठ पर कोई पत्थर या फिर कोई भारी भरकम चीज़ नहीं, बल्कि उसी लड़की का कटा हुआ सर था, जिस सर को मैंने उस वेंडिगो के हाथ में दूरबीन से अपने घर में खिड़की के पास से देखा था। और ये देखकर मैं चीखना चाहता था, लेकिन मैं चीख नहीं सकता था, क्योंकि मुझे पता था अगर मैं डर गया और उस राक्षस को जो ये कर रहा है उसे ये पता चल गया कि मैं उससे डरता हूँ, तो वो मिनट नहीं लगाएगा मुझे जान से मारने में। उस आदमखोर को डराने के लिए मैंने फायरिंग करना शुरू कर दिया ताकि वो मुझसे डरने लगे। मैंने तीन चार बार शॉटगन से शूट किया। शूट करने के बाद मैं आवाज़ लगाने लगा कि अगर किसी को मदद की ज़रूरत है तो एक बार आवाज़ लगाए, मैं मदद के लिए आ जाऊंगा, क्या कोई यहाँ पर है? मैंने तीन चार बार ऐसे बोला क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मैं किसी भी इंसान को वहाँ छोड़ कर जाऊं और उसके बाद वो राक्षस उस इंसान को मार दे।
तीन चार बार मैंने बहुत ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाई, लेकिन बदले में कोई जवाब नहीं आया। उसके बाद मैं समझ गया कि आखिर उस राक्षस ने अपना काम कर दिया है और जितने भी लड़के लोग थे वहाँ पर, जितनी भी लड़कियाँ थी, वो सबको मार चुका है और अब वो मुझे मारने की कोशिश करेगा। इसलिए मैं अपनी शॉटगन लेके वहाँ से निकलने लगा। तभी अचानक से मुझे एक आवाज़ सुनाई दी, हेलो, तुम तुम, मैं तुमसे ही बात कर रहा हूँ, इधर देखो इधर देखो, अपने हाथ ऊपर करो और चुपचाप बिना कोई हरकत किए मेरे सामने आओ, वरना मैं यहीं से तुम्हें शूट कर दूंगा। उसके बाद मेरी नज़र जंगल के बाहर वाले रास्ते पर गई तो मैंने देखा जंगल के बाहर एक पुलिस की कार खड़ी है और उस कार के पास में एक पुलिस वाला मेरी ही तरफ गन पॉइंट करके खड़ा है और वो मुझे अपने हाथ ऊपर करके अपने पास बुला रहा है। उसके बाद मैं जानता था यहाँ की पुलिस कैसी होती है, वो तुरंत बिना कुछ सोचे समझे शूट कर देगी और मैं बेमतलब में मारा जाऊंगा। इसलिए मैंने अपने हाथ ऊपर किए और अपनी जो शॉटगन थी उसे ज़मीन पर रख दिया। उसके बाद मैं अपने जो कदम थे वो पुलिस वाले की तरफ बढ़ाने लगा। वो पुलिस वाला भी भागते हुए मेरे पास आया और उसने मेरे ओर गन पॉइंट करके कहा, तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो और तुम इस शॉटगन को लेकर यहाँ क्या कर रहे थे? क्या तुमने किसी की जान ली है? क्या तुमने किसी का मर्डर किया है? जो भी है सच सच बताओ, वरना बाद में इन्वेस्टिगेशन के बाद अगर कुछ पता चला तो अच्छा नहीं होगा। बोलो। उसके बाद क्या था, मैंने बोलना शुरू किया, अरे सर, मैं क्या किसी को मारूंगा, मैंने खुद आपको कॉल किया है और एक बहुत ही सीरियस बात है। यहाँ पर जब मैं जंगल के अंदर आ रहा था तब मुझे एक लड़की मिली, वो बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत में थी। मैंने उसे अपने घर पर रखा हुआ है। उसके बाद में उसने मुझसे कहा कि उसके कुछ दोस्त यहाँ पर कैंपिंग करने के लिए आए थे और वो यहीं पर किसी राक्षस वेंडिगो का शिकार हो गए हैं। उसके बाद मैंने अपनी शॉटगन निकाली और उन लड़कों को, उन लड़कियों को बचाने के लिए इस जंगल में आ गया और इसलिए मैं बार बार आवाज़ लगा रहा था, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। लेकिन मेरी पीठ पर किसी ने कोई सी भारी सी चीज़ फेंक कर मारी है और सामने देखिए, ये वही चीज़ है। उसके बाद उस पुलिस वाले ने भी उस लड़की का कटा हुआ सर देखा और उसे भी चक्कर से आ गए। उसने कहा, अगर देख लो ये कोई कहानी हुई तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, सबसे पहले अपने हाथ लाओ। उसके बाद मैं समझ गया कि वो मुझे हथकड़ी लगाने वाला है, इसलिए मैंने कहा, देखो सर, आप जैसा समझ रहे हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं एकदम निर्दोष हूँ। मैं तो यहाँ पर उन लड़कों को बचाने के लिए आया था, न जाने कितने स्टूडेंट्स यहाँ पर फंसे होंगे।
उस पुलिस वाले ने कहा, देखो, मुझे मेरा काम मत समझाओ, अगर किसी को मदद की ज़रूरत होगी तो मैं बचाऊंगा, तुम्हें हीरो बनने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम चुपचाप अपना हाथ लेकर आओ। उसके बाद क्या था, उस पुलिस वाले ने मेरे हाथों पर हथकड़ी लगा दी और उसने मुझसे कहा, अब चुपचाप से आगे चलते जाओ और कार के पास आओ। मैंने उस पुलिस वाले को बहुत समझाने की कोशिश करी, लेकिन वो पुलिस वाला माना ही नहीं। उसने मुझे अपनी कार में बिठाया और वो खुद ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। वो कार स्टार्ट कर ही रहा था, तभी अचानक से उस जंगल से ही फिर से एक लड़की की बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखने चिल्लाने की आवाज़ आने लगी। उस चीख को सुनकर वो पुलिस वाला तुरंत कार की चाबी को निकालकर अपनी पॉकेट में डालकर तुरंत जंगल की ओर भागा और मैं कार के अंदर बैठा का बैठा रह गया। मैं बार बार यही प्रे कर रहा था कि हे भगवान, प्लीज़ जो भी लड़की चिल्ला रही है उसकी जान को कोई नुकसान ना हो और ये पुलिस वाला उस लड़की की जान को बचा ले। वो जंगल बहुत ही ज़्यादा घना था और साथ ही साथ अंधेरे से भी भरा था, इसलिए जैसे ही वो पुलिस वाला उस जंगल में भागा तो ज़्यादा दूर तक मुझे नज़र नहीं आया और वो पुलिस वाला कहीं अंधेरे में ही गायब हो गया। दो मिनट तक कुछ भी उस जंगल से ना ही आवाज़ आई ना ही कुछ पता चला, लेकिन तीसरे ही मिनट उस पुलिस वाले की भी चीखने की आवाज़ आई और वो चीख जो थी वो बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक थी। उस चीख को सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे कि आखिर क्या हो रहा है उस पुलिस वाले को। अब मेरे हाथ में हथकड़ी बंधी थी और मैं चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता था। मैंने जैसे तैसे कार के दरवाजे को खोलने की कोशिश करी, लेकिन दरवाजे जो थे वो लॉक थे। मैं चाहकर भी बाहर नहीं निकल सकता था और तभी मैंने कुछ ऐसी भयानक चीज़ देखी जिसे मैं कभी अपनी ज़िंदगी में भुला नहीं पाऊंगा। मैंने देखा कि उस जंगल से वही पुलिस वाला चलता हुआ आ रहा है और उसके दोनों हाथ कटे हुए हैं और दोनों बाजुओं से खून बह रहा है और साथ ही साथ उसके पूरे शरीर की बहुत बुरी हालत हो चुकी है। वो एकदम चीखता हुआ, रोता हुआ, एकदम बच्चों की तरह भागता हुआ कार की तरफ आ रहा था और तभी कार से कुछ ही दूरी पर वो मुंह के बल गिरता है और उस पुलिस वाले की मौत हो जाती है। और तभी उस जंगल में से मैं एक अजीब सी आवाज़ को सुनता हूँ और उस आवाज़ को सुनकर मैं पूरा ऊपर से नीचे तक सिहर जाता हूँ, क्योंकि मुझे समझ आ जाता है कि ये आवाज़ आदमखोर वेंडिगो की है। उस आवाज़ को सुनते ही मैं पागलों की तरह हथकड़ी से उस कार के शीशे पर मारना शुरू करता हूँ और कार के शीशे को तोड़ देता हूँ। बहुत मुश्किल से शीशे को तोड़कर मैं बाहर आता हूँ और उस पुलिस वाले की लाश के पास आता हूँ। उस लाश को देखकर मुझे उल्टी आ रही थी, लेकिन उस वक्त मेरे पास ज़्यादा सोचने का समय नहीं था। मैंने बहुत मुश्किल से उस पुलिस वाले की जेब में हाथ डाला और हथकड़ी की चाबी निकाली और साथ ही साथ पुलिस कार की भी। उसके बाद क्या था, मैं तुरंत कार में बैठा और बिना कुछ सोचे समझे पूरी स्पीड के साथ कार को लेकर वहाँ से अपने घर की तरफ आया और उस लड़की को भी कार में बिठा लिया। उसके बाद मैं सीधा शहर की ओर निकल गया और शहर के अंदर जैसे ही एंटर हुआ तब जाकर मेरी कार स्लो डाउन हुई। उसके बाद वहाँ के एक और पुलिस सेंटर में मैंने जाकर ये सारी बातें बताई और वहाँ से एक बहुत बड़ी टीम जो थी वो उस जंगल के लिए रवाना हुई। उस जंगल से पुलिस वालों को चार लड़कों की और तीन लड़कियों की लाशें बरामद हुई और वो सभी लाशें टुकड़ों में थी और कई लाशें तो पहचान में भी नहीं आ रही थी। साथ ही साथ उस जंगल से मेरी शॉटगन भी बरामद हुई और इस चक्कर में मुझे काफ़ी दिनों तक पुलिस स्टेशन के चक्कर काटने पड़े अपने आप को इनोसेंट प्रूफ करने के लिए। अगर वो लड़की जिसे मैंने बचाया था वो जिंदा ना बचती तो पक्का पुलिस वाले इन सभी चीज़ों का जो अपराधी है वो मुझे बना देते और मुझे ज़िंदगी भर के लिए जेल में सड़ने के लिए डाल देते। लेकिन मेरे अच्छे कर्मों का फल ही कहो, वो लड़की एकदम ठीक ठाक थी, सही सलामत थी जिसे मैंने बचाया था और उसे बचाने का मीठा फल मुझे उस लड़की ने मुझे जेल से बचाकर दे दिया। काफ़ी दिनों तक इन्वेस्टिगेशन चली और सरकार को वो राक्षस नहीं मिला। उसके बाद सरकार ने उस पूरे एरिए को बैन कर दिया और जिस घर में मैं रहता था उस घर को तोड़ने का ऑर्डर दे दिया और मुझे एक नए घर में शिफ्ट होने का भी ऑर्डर दिया। उसके बाद क्या था, उस घर को खाली करके मैं शहर के अंदर ही एक अच्छे से घर में रहने लगा। लेकिन ये जो कुछ भी मेरे साथ हुआ था इसे मैं ज़िंदगी भर कभी भुला नहीं पाऊंगा। और जब मैंने दूरबीन से उस आदमखोर राक्षस को उस लड़की का कटा हुआ सर लिए खड़े हुए देखा था मुझे घूरते हुए, वो तो एक अलग ही डरावना अनुभव था जिसे कोई भी इंसान अपने जीवन में अनुभव नहीं करना चाहेगा।